वंदे मातरम। इसके पहले वाली वीडियो में हम राष्ट्रीय आय के लेके चल रहे हैं। इसके पहले वाली वीडियो में हमने देखा था कि किस प्रकार से सेक्टोरल कंपोजिशन लिया जाता है, किस प्रकार से उसके क्षेत्र, कितने क्षेत्र संगठित, असंगठित वगैरह, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी वगैरह लिए थे हम लोग। और हमने बताया था कि कौन सी गणना सबसे उत्तम होती है, जिसमें हम उत्पादन विधि को लेके चल रहे थे। उत्पादन विधि में सबसे फ़ेमस चीज़ है ये, हर लगभग सभी सभी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, हर एक जगह पे इसकी यूजेस हैं नेशनल इनकम। तो प्रोडक्शन मेथड से हम आज देखने वाले हैं राष्ट्रीय आय की गणना जीडीपी वगैरह के माध्यम से, मतलब प्रोडक्शन मेथड के माध्यम से। इसकी एक अवधारणा है, देखिए जो राष्ट्रीय आय है इसे हम एन एन, देखिए ऐसे बोलते हैं N N P F C, N N P F C या एन आई, इसे राष्ट्रीय आय बोलते हैं। तो इसका अर्थ ये होता है, एन का मतलब होता है शुद्ध, एन का मतलब होता है नेशनल, पी का मतलब होता है प्रोडक्ट, एफ सी मतलब फैक्टर कास्ट या एट फैक्टर प्राइस। तो शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद, इसी को हम नेशनल इनकम कहते हैं, जिसे हम फैक्टर कास्ट पे लेते हैं। इसका अर्थ देखिए क्या होता है, डेफिनेशन इसका होता है कि किसी भी देश के आर्थिक सीमा के अंदर उत्पादित वस्तुएँ एवं सेवाओं के अंतिम मूल्य को या मौद्रिक मूल्य को हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। और इसी में अवधारणाएँ आती हैं, जैसे जीडीपी, देखिए इसमें कुछ चीजें आती हैं, इसमें क्या क्या आता है, जीडीपी, एनडीपी, जीएनपी, एनएनपी, फिर आता है NNP at factor cost and NNP at market price. ये सारी चीजें इसमें आती हैं। इसको हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, कैसे जीडीपी से लेके और एनएनपी फैक्टर कास्ट तक पहुंचा जाता है, कैसे इसको गेन किया जाता है, कैसे वहां तक जाना जाता है, उसको अभी हम इसमें चर्चा करेंगे इस वीडियो में। तो हम देखेंगे इसमें पूरा स्मूथली चलेंगे आराम से। देखते हैं हम जीडीपी, जीडीपी होता क्या है किसी देश के, इसका अर्थ क्या होता है कि किसी, देखिए इसका मतलब होता है सकल घरेलू उत्पाद, किसी देश के भौगोलिक सीमा के, इसमें अगर जीडीपी लेंगे तो भौगोलिक सीमा देखते हैं, किसी देश के भौगोलिक सीमा के अंदर उत्पादित वस्तु एवं सेवाओं के अंतिम मूल्य को हम जीडीपी बोलते हैं। इसमें भौगोलिक सीमा लेते हैं जीडीपी में, और इसी को हम जीडीपी बोलते हैं। और जीडीपी के बाद कैसे हम आएंगे, देखिए आगे, यह है जीडीपी। अब हम क्या करते हैं, एक स्टेप और लेते हैं, फर्स्ट स्टेप। इसमें हम क्या करते हैं, इसको हम बनाते हैं एनडीपी।
एनडीपी बनाने के लिए हम क्या बोलते हैं, देखिए जीडीपी से एनडीपी बनाने के लिए हम डिप्रेसिएशन को नहीं, सबसे इसमें हम डिप्रेसिएशन को माइनस करते हैं। डिप्रेसिएशन, डिप्रेसिएशन मतलब क्या होता है, माइनस, इसे हम डी से दिखाते हैं। डिप्रेसिएशन का मतलब ये होता है कि अगर कोई भी, मान लीजिए कोई फैक्ट्री है, आप उसमें वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप कोई भी चीज बेकरी की मार्केट, बेकरी की दुकान है या कोई भी दुकान है, अगर आप कुछ बनाते हैं, जैसे मान लीजिए आटा चक्की है, आपने आटा का उत्पादन किया, तो आटा का उत्पादन किया तो मशीन का कुछ ह्रास होता है, कुछ घिसावट होती है, तो उसमें कुछ जैसे मान लीजिए कुछ और कुछ पैसा डालना पड़ेगा, कुछ पैसा का मतलब ये होता है कुछ सामान डालने पड़ेगा उसमें, ऑयल वगैरह ग्रीसिंग करना पड़ेगा और सारी इत्यादि चीजें, ताकि वो फिर पुनः अपने जो पहले जैसे काम कर रहा था वो फिर उतना उत्पादन करने में सक्षम हो। तो वो जो मूल्य होता है उसी को हम ह्रास मूल्य कहते हैं। मतलब वो मैं वो फिर कंपनी में लगेगा, उस मशीन में लगेगा, इसे हम ह्रास बोलते हैं। बाइलिंगुअल है, दोनों में हम लेके चलेंगे तो इसे ह्रास मूल्य कहते हैं, डिप्रेसिएशन प्राइस, डिप्रेसिएशन मूल्य या ह्रास मूल्य बोलते हैं। फर्स्ट स्टेप में हम कहाँ आ गए, एनडीपी पे। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, आराम से, इसके बाद हम एनडीपी से एनएनपी पे आते हैं। एनएनपी पे आते हैं। एनएनपी पे कैसे आएंगे, एनडीपी जीएनपी, इसमें आप आपने इसमें डिप्रेसिएशन घटाया, एनडीपी बन गया। अब हम इसमें क्या करते हैं कि इसमें प्लस करते हैं एनएफआई। एनएफआई क्या है भैया, एनएफआई को हम एक्स माइनस एम बोलते हैं। एक्स माइनस एम क्या है, एक्स मतलब आपने जितना निर्यात किया, बेचा तो कुछ पैसा आया होगा वो, और एम मतलब होता है इंपोर्ट, अर्थात कुछ खरीदा तो आपने कुछ पैसा बाहर दिया, तो कितना आया और कितना गया, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है, जो परिवर्तन है, जो मतलब जितना आपने बेचा तो पैसा आया, जितना आपने खरीदा उतना पैसा आपके देश से गया, तो उसके बीच का जो पैसा होता है उसी को हम शुद्ध विदेशी आय बोलते हैं, शुद्ध विदेशी आय। तो शुद्ध विदेशी आय को इसमें हम क्या करेंगे, जोड़ देंगे। जब जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, एनएनपी हो जाएगा, एनएनपी हो जाएगा। और एनएनपी क्या करेंगे, अब एनएनपी तो हो गया, इसके पहले एक चीज और हम देखते हैं, इसे हम बोलते हैं जीएनपी। अभी यहाँ पे सकल है, सकल घरेलू उत्पाद, अब यहाँ पे हम देखेंगे शुद्ध घरेलू उत्पाद, तो इसमें भी विदेशी आय है, इसमें भी विदेशी आय है, और इसमें क्या है, इसमें इसमें एनएफआई अर्थात जो विदेशी उत्पाद है, हमने उसको क्या किया है, केवल जो अपना विदेशी है, जैसे जो लोग बाहर, जैसे मान लीजिए कोई विदेशी यहाँ पे कमा रहा है, कोई फैक्ट्री लगाया है, मान लीजिए यूनिलीवर है, फैक्ट्री लगाया है, तो उसका जो कुछ पैसा है वो बाहर अपने अपने वहां लेके जाएगा ना, इसीलिए हम इसमें क्या करते हैं, एक्स माइनस एम करते हैं कि जो विदेश का आया है वो बाहर चला जाए और जो अपना विदेशी, जो अपने लोग कुछ विदेश कमा रहे हैं तो वो अंदर यहाँ भेज दें, तो दोनों का जो डिस्टेंस होता है तो शुद्ध जो बचता है उसी को हम एन एफ आई बोलते हैं। और इसीलिए हम इसमें से क्या करते हैं, एन एफ आई जोड़ते हैं तो N N P at factor N N P आ जाता है हमारा, ठीक है। और एक और, एक और इसी में होता है जी एन पी, वो क्या होता है, वो सकल राष्ट्रीय वो शुद्ध, वो सकल राष्ट्रीय उत्पाद होता है जो केवल अपने देश का होता है। यहीं से हम देख लेते हैं इसको, G N P. G N P मुख्य रूप से देखिए जो एन है ना ये, तो डी से जब एन बना है तो इसमें क्या आया है, बीच में जब एन आया है तो ये है, जब प्लस एन एफ आई करेंगे, एन एफ आई, तो हमारा जी एन पी आता है। तो इसीलिए हम देखिए इसको तो हम यहीं पे दिखा लिए हैं पहले से, एग्जाम्पल that, रुकिए एक बार फिर से हम इसको देखेंगे। जी एन जी डी पी को देखिए, G D P, G D P में हम सीधे क्या करते हैं, जीडीपी में हम आपको दिखाते हैं एन एफ आई जोड़ देते हैं। जब एन एफ आई जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, जी एन पी हो जाएगा, ठीक है, जी एन पी हो गया, मतलब कि जो डोमेस्टिक था, जो सकल था, लेकिन अब वो क्या हो गया, केवल जब एन एफ आई हटा दिए, मतलब एन एफ आई जोड़ दिए, एन एफ आई मतलब एक्स माइनस एम, तो हमारा जी एन पी बच गया। अब जब जी एन पी बच गया तो इसमें हम क्या करेंगे, डिप्रेसिएशन को घटा देंगे। जब डिप्रेसिएशन को घटा देंगे तो फिर वही आ गया, देखिए क्या आ गया, एन एन पी आ गया, एन एन पी अब आ गया। अब एन एन पी क्या है, ये शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद है। अब शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद है तो मिल गया हमें, अब करना क्या है, अब इसमें से जो जितने लोगों ने उत्पादन किया है, जैसे जितने लोग बीच में हैं, उस जितने भी चीजें जिनका योगदान है, जैसे फैक्टर प्राइस है, मतलब लैंड है, देखिए लैंड है, लेबर है, कैपिटल है, एंटरप्रेन्योर है। तो लैंड क्या है, जमीन है, किसी भी चीज का उत्पादन हुआ तो उसमें जमीन लगा है, लेबर लगा है, मजदूर लगे हैं, उसके बाद कैपिटल मतलब पूंजी लगा है, एंटरप्रेन्योर मतलब कोई उद्यमी ही तो पैसा लगाया है। तो इन सब को मिला के क्या करते हैं, इसी, इसी को हम जब प्राइस दे देते हैं, एनएनपी में से जब हम इसको प्राइस दे देंगे सारा, लेबर को दे देंगे मजदूरी, फिर लैंड को लगान दे देंगे, रेंट दे देंगे, कैपिटल को ब्याज दे देंगे, एंटरप्रेन्योर को लाभ दे देंगे, तब जो पैसा बचता है वो क्या बोलता है, इसके बाद जो बचता है वो N N P at F C बोलते हैं, इसे N N P factor cost बोलते हैं। तो इन लोगों को फैक्टर कास्ट मतलब फैक्टर मतलब जो उत्पादन के साधन उनको पैसा दे दिया हमने, अब N N P at factor cost हो गया। इसी को हम राष्ट्रीय आय बोलते हैं, इसी को हम राष्ट्रीय आय बोलते हैं। हालांकि N N P at factor cost है, इसमें हम क्या करते हैं, N N P at factor cost में हम प्लस करते हैं एन I T मतलब शुद्ध इनडायरेक्ट टैक्स, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, नेट नेट इनडायरेक्ट टैक्स मतलब शुद्ध अप्रत्यक्ष कर हम इसमें क्या करते हैं, जोड़ते हैं, घटाते हैं। जब घटा देंगे इसमें से तो हमारा एन N N P market price बन जाएगा। सबसे पहले देखिए राष्ट्रीय आय की गणना में यही पे एम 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 पी पे ही किया जाता था, N N P M P पे, लेकिन अब क्या है, N N P at factor cost हो गया है। तो राष्ट्रीय आय अब किसमें देखा जाता है, N N P at factor cost को, N N P at factor cost को हम राष्ट्रीय आय बोलते हैं। तो जो नेट इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब ये होता है, देखिए नेट इनडायरेक्ट टैक्स का मतलब होता है जो सरकार ने जो टैक्स लगाया, इनडायरेक्ट उत्पादन किया तो उसमें टैक्स देना पड़ता है ना सरकार को, तो उसमें उसको हम इनडायरेक्ट टैक्स बोलते हैं। अब इनडायरेक्ट टैक्स में आपने घटा दिया, इसमें से जितना पैसा है इसमें से घटा दिया आपने, जो एनएनपी फैक्टर कास्ट बचा है, जितना पैसा फैक्टर वैक्टर देने के बाद, इन उत्पादन के साधनों को पैसा देने के बाद जो बचता है उसमें से भी अभी हम इनडायरेक्ट टैक्स को हटाएंगे और फिर सब्सिडी जोड़ेंगे इसमें। मान लीजिए सरकार ने कुछ सब्सिडी दिया, अनुदान दिया, प्रोत्साहन के लिए दिया, तो उसमें हम सब्सिडी को क्या करते हैं, इसमें जोड़ लेते हैं, और जब इन इनडायरेक्ट टैक्स और को घटा देते हैं और सब्सिडी को जोड़ देते हैं तो एनआईटी बन जाता है, शुद्ध अप्रत्यक्ष कर बन जाता है, जिसे हम NNP at NNP at market price बोलते हैं। और देखिए अब एनएनपी एट मार्केट प्राइस बोलते हैं, लेकिन एनएनपी एट मार्केट प्राइस में क्या करेंगे, अगर हम इसी में प्लस कर दें, इस मान लीजिए इसमें घटाएंगे तो एमपी आ जाएगा, लेकिन अगर इसी में से प्लस कर देंगे एनआईटी तो क्या निकल जाएगा, हमारा एनएनपी एट फैक्टर कास्ट निकल जाएगा। और यही क्या है, राष्ट्रीय आय, यही हमारा राष्ट्रीय आय है। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है सर, बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद हमने बहुत ही कम शब्दों में बताया है इसको, और पूरा तथ्यात्मक चीजें हैं, ऐसा नहीं है कि मतलब आगे पीछे की हमने टू the point हमने आपको सारी चीजें बताई है, ताकि आपका समय भी बर्बाद ना हो और समझें किस प्रकार से सारी चीजें आई। जीडीपी था, जीडीपी में हमने क्या किया है, जो विदेशी आय है, जो शुद्ध विदेशी आय है उसको जोड़ा है, तो क्या बन गया है, जीएनपी बन गया है। जीडीपी है, फिर जीएनपी है, फिर एनएनपी है, और फिर एनएनपी फैक्टर प्राइस है, एनएनपी मार्केट प्राइस है। यही सारी अवधारणा है राष्ट्रीय आय में। डिप्रेसिएशन घटाएंगे तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज हम आपको एक लाइन में बताएंगे जो आपको नहीं भूलेगा। देखिए जी डी पी, अब क्या करेंगे इसमें जो है जैसे डिप्रेसिएशन घटाएंगे, ये जी है वो एन बदल, एन में बदल जाएगा, डी है इसमें जैसे ही आप एन एफ आई जोड़ेंगे, एन एफ आई इसमें से जैसे ही जोड़ेंगे क्या हो जाएगा, डी है ये भी एन बन जाएगा। अब इसमें हम क्या करेंगे, जैसे ही प्लस फैक्टर प्राइस, जैसे ही फैक्टर कास्ट जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, ये N N P factor cost हो जाएगा, N N P factor cost हो जाएगा। और N N P factor cost में, N N P factor cost में हम जैसे ही एन आई टी को हटाते हैं वो क्या हो जाएगा, N N P M P हो जाएगा। लेकिन हम राष्ट्रीय आय किसको कहते हैं, इसको N N P F C N N P F C को क्या बोलते हैं हम, यहाँ हम राष्ट्रीय आय बोलते हैं। एकदम इजीएस्ट वे है, एकदम आपको अगर आपको ऐसे बताना है कि जीडीपी से GDP at factor cost factor price से अगर आपको सीधे एनएनपी बनाना है तो कैसे बनाना, देखिए डिप्रिसिएशन घटाएंगे तो एन बन जाएगा, शुद्ध हो जाएगा। ये जो सकल है, जो सकल घरेलू उत्पाद है, तो घरेलू में से अगर हम एन एफ आई घटा जोड़ देंगे तो शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद हो जाएगा, नेशनल हो जाएगा। और फिर प्रोडक्ट है तो इसमें हम क्या करेंगे, जीडीपी में प्लस फैक्टर का फैक्टर प्राइस जोड़ देंगे तो एनएनपीएफसी हो जाएगा। एनएनपीएफसी में अगर एनआईटी घटा देंगे तो एनएनपी मार्केट प्राइस हो जाएगा। बहुत ईजीएस्ट वे है। इसी इसी फार्मूले को आप याद करें, इसी फार्मूले को आप रखें, आपको नहीं भूलेगा ये। अब हमने देखिए हम इसको कैसे रिलेट करेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि राष्ट्रीय आय गणना करना क्यों जरूरी है, फिर परसेंटेज शेयर क्यों लेते हैं, परसेंटेज शेयर के बाद हम आर्थिक विकास हो रहा है कि नहीं तो हमें देखना चाहिए। आर्थिक विकास होगा तभी तो लोग रखेंगे सर, सरकार को, तभी तो जनता का कल्याण होगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसको जानने के लिए हम गणना करते हैं। जब गणना करते हैं और फिर गणना की कुछ शर्तें होती हैं कि हमें एक फाइनेंशियल ईयर में होना चाहिए, मितव्ययी होना चाहिए, मतलब एक तरीके से मितव्ययी का अर्थ होता है कि बचत वाला होना चाहिए, कम खर्चे में होना चाहिए, ठीक है, सुगम होना चाहिए, आसान होना चाहिए। तो ये सारी शर्तें हैं, एक फाइनेंशियल ईयर में होना चाहिए। तो इस तीन चार शर्तें हैं, इसके आधार पे भी किया जा, किया जाता है, उसकी शर्तें हैं ये सारी चीजें, कम समय में करना चाहिए। अब क्या होता है, हमने राष्ट्रीय आय की गणना कैसे करें, तीन विधियां बताई हैं, उसमें से हमने बताया है कि प्रोडक्शन मेथड के द्वारा कैसे हो। अब क्या होगा, अब राष्ट्रीय अब मान लीजिए विकास तो हो रहा है, अब विकास हो रहा है तो कैसे जानेंगे, जैसे कहने का मतलब ये है कि उसमें कुछ बाधाएं होती हैं। राष्ट्रीय विकास, मान लीजिए आपने कुछ काम किया, आपने टैक्स दिया, जो कोई टैक्स देता है उससे भी राष्ट्रीय आय बढ़ता है, सरकार व्यय करती है, इन्वेस्टमेंट करती है तो भी राष्ट्रीय आय बढ़ता है, फॉरेन आता है, विदेशी विदेशी आय आता है, जैसे मान लीजिए एफडीआई आता है, जिसे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं, तो उससे भी राष्ट्रीय आय बढ़ता है। लेकिन राष्ट्रीय आय में कुछ कमियां हैं, बाधाएं हैं, तो उस बाधाओं को देखेंगे हम। हम आपको रिलेट करके लेके चल रहे हैं एक एक चीजों को बताते हुए, ताकि आप लोगों को समझ में आए और बोझ ना लगे, ठीक है। तो हम देखते हैं इसकी कमियां क्या है। मुख्य रूप से कमियां का अर्थ होता है बाधाएं क्या है, बाधाएं, बैरियर्स या बाधाएं हम बोलेंगे। बाधाएं क्या क्या हो सकती हैं, दो तीन चीजें हो सकती हैं। देखिए आप ऐसा ट्रायंगल बनाएं, आय की विषमता ये कैसे हो सकती है भी हम बता रहे हैं। नंबर दूसरा, नंबर दूसरा हो सकता है गरीबी। नंबर तीसरा बेरोजगारी और बेरोजगारी और निर्धनता। निर्धनता मतलब वही गरीबी, आय विषमता, गरीबी, बेरोजगारी और निर्धनता, ये सारी चीजें बाधाएँ हैं, राष्ट्रीय आय में बाधाएँ हैं। तो इसका अर्थ क्या है, बाधाएँ हैं तो उनको दूर किया जाना चाहिए। कौन करेगा? सरकार करेगी। क्यों करेगी? क्योंकि सर, जनता ने सरकार को इसीलिए चुना है। एकदम क्लियर रखिए आप। अब हम देखेंगे आय विषमता क्या है, कैसे प्रभावित करती है। आय विषमता तो है, समझ लीजिए कि आर्थिक विकास में क्या है, बाधा है, तो ये बाधा किस प्रकार से प्रभावित करती है। आय की विषमता देखिए होता क्या है कि सरकार को, सरकार चुना गई, सरकार किस लिए चुनी गई है? लोगों के कल्याण के लिए। किसके द्वारा? लोगों के द्वारा। अब इसमें आर्थिक विकास के लिए चुनी है ताकि लोगों का आर्थिक विकास मतलब लोगों का कल्याण हो रहा है। अब इसमें जो बाधाएँ हैं तो किसके, सरकार की ज़िम्मेदारी है कि उसको दूर करे। अराजकता अगर फैल रही है तो सरकार की ज़िम्मेदारी है कि उसको खत्म करे। तो आय की भी हम सबसे पहले देखिए आय की विषमता लेंगे, फिर गरीबी लेंगे, फिर बेरोजगारी और निर्धनता लेंगे। इनकम इनइक्वालिटी इसे बोलते हैं, इनकम इनइक्वालिटी इंग्लिश में, और फिर इसे आय की विषमता हिंदी में इसे बोलते हैं। और आय की विषमता किस प्रकार से काम करती है देखिए, जैसे मान लीजिए कि कुछ लोगों के पास ज्यादा पैसा है, दो वर्ग है, सबसे धनी आदमी, सबसे धनी लोग हैं और फिर सबसे गरीब लोग हैं। तो जो इकोनॉमिक थॉट है, अर्थव्यवस्था की जो सिद्धांत, मूलभूत सिद्धांत है, एडम स्मिथ वगैरह जो कहते हैं कि जो मुख्य तथ्य है कि अगर जिसके पास ज्यादा पैसा होगा, जैसे मान लीजिए अमीर के पास ज्यादा पैसा है, तो जो, जो वो मांग करेगा उसी के हिसाब से पूर्ति होगी। डिमांड इक्वल टू सप्लाई कहा जाता है कि जो जैसे ही मांग होगी वैसे ही पूर्ति होगी। तो अगर मान लीजिए ज्यादा दिक्कत हो गई, जैसे मान लीजिए बड़े लोगों के पास आय पहुँच गया, तो बड़े लोगों के पास जैसे ही आय जाएगा वो क्या होगा, जैसे ही बड़े लोगों के पास आ जाएगा तो वो लग्जरियस आइटम खरीदेंगे। लग्जरियस आइटम मतलब कार खरीदेंगे, बंगला खरीदेंगे, एसी खरीदेंगे, फ्रिज खरीदेंगे, एकदम खतरनाक बीएमडब्ल्यू खरीद लेंगे, कुछ भी खरीद लेंगे, इतना पैसा है उनके पास। तो अब उन्हीं के हिसाब से उत्पादन होगा। अब जब उन्हीं के हिसाब से उत्पादन होगा तो जो बेचारे मरे, जो गरीब लोग हैं, जैसे गरीब लोग जिसके पास पैसा नहीं है, जो नोकिया फोन चला रहा है छोटा सा, नोकिया फोन का मतलब हमारे बस ऐसे एग्जाम्पल दिए हैं, तो जो छोटा सा फोन चला रहा है, जो रियलमी वो जो आइडिया वाइडिया छोटा सा नहीं फोन होता वो वाला चला रहा है, और फिर जिसको खाने का दिक्कत है, जो बहुत सारी उन लोगों का जो जरूरतें हैं वो कैसे पूरा होगा, उसको भी तो पूरा करना है। तो उसके लिए तो उसके लिए वहीं पे गवर्नमेंट की रोल आती है, वहीं पे सरकार की भूमिका होती है कि सरकार ने लोगों को, लोगों के कल्याण के लिए सरकार को चुना गया है और फिर सरकार की ज़िम्मेदारी है कि इस इक्वालिटी को खत्म करे। तो सरकार क्या करती है? टैक्स लगाती है। सरकार क्या करती है? टैक्स लगाती है और टैक्स लगा के जो जो बड़े लोग हैं उनसे पैसा उनसे लेती है और फिर क्या करती है? नीचे उसे एक्यूमुलेट करती है, उसे नीचे के क्षेत्रों में क्या करती है? वितरित करती है। किसके द्वारा? या तो राशनिंग कर देगी, या तो इसे खाता में डाल देगी, इसे ट्रांसफ़र पेमेंट बोलते हैं, सब्सिडी के रूप में दे देगी लोगों के पास, स्कॉलरशिप के रूप में दे देगी, पेंशन के रूप में दे देगी, ताकि जो बड़े लोगों के पास आए हैं, जो कंपनियाँ हैं उन पर टैक्स लगाएगी, कंपनियों पे भी जो उत्पादन कर रही है खतरनाक खतरनाक, मतलब कि जो बढ़िया बढ़िया गाड़ी बना रही है खूब खतरनाक, जैसे बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें, तो उन पर भी टैक्स लगाएगी, जिससे उनका जो उत्पादन होगा वो कम होगा, वो कम करेंगी टैक्स लगेगा तो। और जो देखिए किस प्रकार से करेगी, उस पर टैक्स लेगी और जो जरूरी वस्तुएँ हैं उनमें सब्सिडी देगी कि भैया, सब्सिडी देने का मतलब है योगदान योगदान देगी, अनुदान देगी कि आप इसका उत्पादन करें, उसको सरकार प्रोत्साहन करेगी। तो उस तरीके से वो अपने टूल्स के मदद से, हम सरकार के टूल्स जब हम पब्लिक फाइनेंस पढ़ेंगे तो उसमें देखा जाएगा, तो अपने टूल्स के मदद से, जैसे मान लीजिए टैक्सेशन हो गया, पब्लिक एक्सपेंडिचर हो गया, ट्रांसफर पेमेंट हो गया, सब्सिडी हो गया, इनके माध्यम से वो क्या करेगी, अपने जो allocation of resources, allocation, stabilization और डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए सरकार के तीन तीन उद्देश्य हैं, तीन उद्देश्य हैं। कौन? सबसे पहले है distribution of income, distribution of income. Number दूसरा एलोकेशन ऑफ रिसोर्सेज और price stabilization, price stabilization with full employment, full employment. ये सारी चीजें ये क्यों है? ये सरकार के तीन स्तंभ है, इसी का सर, सरकार प्रयोग करती है। किसके माध्यम से? अपने टूल्स के माध्यम से, टैक्स के माध्यम से, सब्सिडी के माध्यम से, ट्रांसफर पेमेंट के माध्यम से, इन सारी चीजों से सरकार इसका उपयोग करती है। क्यों? क्योंकि समाज में कल्याण हो सके, बस समाज में कल्याण हो सके इसके लिए करती है। I hope आप लोग कनेक्ट कर रहे होंगे। अब इसके बारे में अभी हम ओवरव्यू दे रहे हैं, इसके बारे में हम निर्धनता के बारे में जो इनकम इनइक्वालिटी है इसके बारे में चर्चा होगी। चर्चा होने का अर्थ ये है कि एक तरीके से विशेष से उसमें देखिए वो आता है कि गिनी गिनी गुणांक वगैरह आता है तो आय की विषमता के लिए वो आता है, फार्मूला दिया गया है। लॉरेंज वक्र आता है तो उसमें भी हम देखेंगे। तो सबसे पहले हमने आय की निर्धनता देख ली है, हमने आय की विषमता देख ली, फिर निर्धनता। निर्धनता को भी कम करना है तो निर्धनता किससे संबंधित है? बेरोजगारी से संबंधित है। अगर मान बेरोजगारी मतलब लोगों के पास पैसा नहीं है, काम नहीं है, तो अगर लोगों के पास अगर पैसा होगा, जैसे लोगों के पास अगर काम होगा तो पैसा आएगा, पैसा आएगा तो निर्धनता खत्म हो जाएगी, ठीक है। तो वो भी एक बाधा है, तो दूसरी बाधा भी चली गई। तीसरी बाधा क्या है? गरीबी। गरीबी भी बेरोजगारी से संबंधित है। अगर लोगों को रोजगार देंगे तो अपनी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति कर लेगा, वो रिजनेबल हो जाएगा, तर, तर्क करने योग्य हो जाएगा कि भैया हम अगर उसके पास सरकार निर्धनता गरीबी को खत्म करने के लिए क्या करती है सरकार? शिक्षा देती है। क्यों? क्योंकि स्किल डेवलप, स्किल डेवलप होगा तो वो काम करेंगे, एक योग्य कुशल कारीगर बनेंगे ना उससे। तो निर्धनता के लिए फिर आ, क्या करती है सरकार? बहुत सारी चीजें देती हैं। जैसे मान लीजिए कि बहुत सारी मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति करती है, अनाज देती है, गेहूं चावल देती है। तो आप कहेंगे इससे क्या मतलब है? गेहूं चावल देने से वो रिजनेबल हो जाएंगे, उन्हें मजबूर नहीं किया जा सकता कि आपको काम करना ही पड़ेगा, पाँच छह सौ रुपये आपका आना पड़ेगा, दो सौ रुपये, ऐसा नहीं है। वो मूलभूत आवश्यकताओं की पूर्ति हो रही है तो कहेंगे भैया हमको एक हजार देंगे जाएंगे, नहीं नहीं देंगे तो नहीं जाएंगे, तो रिजनेबल हो जाएंगे वो। तीसरा एजुकेशन, स्किल के साथ एजुकेशन भी देना है। और चौथा जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है कि जनसंख्या नियंत्रण करना। और इसी के चक्कर में इंदिरा गांधी की सरकार गिर गई थी 1970, देखिए 1975 1976 में जो क्या लगा था, इमरजेंसी भी लगा था, साथ साथ में फोर्सफुली क्या नाम है उसका, जनसंख्या नीति जो फोर्सफुली चलाया गया था इंदिरा जी के द्वारा, जिससे जिससे जनता पार्टी की सरकार बनी, मोरारजी मोरारजी देसाई उसी के चक्कर में चले आए। जबर जबरन जो है नियंत्रण करने के लिए प्रयास, जनसंख्या नियंत्रण का प्रयास किया गया, जिसका ये दुष्परिणाम हुआ। हालांकि खैर ये सारी चीजें, ये तीन बाधाएं हैं और तीनों के बारे में हमने संक्षिप्त में बताया। अगली बारे में कैसे इसको नापा जाता है, भारत में इससे संबंधित कौन-कौन सी नीतियां चलाई गई, इसको भी हम देखेंगे। आज के लिए आप लोग इसे कनेक्ट करें, समझें, जानें। आज के लिए बस इतना ही। वंदे मातरम।